हेलो स्टूडेंट्स, आज हम रिवीजन प्रोग्राम थर्ड के अंदर जो आईआईटी मेंस का रिवीजन प्रोग्राम है आगे बढ़ेंगे और उसमें हम इलेक्ट्रोस्टेट पे आधारित जैसे कि एक सवाल डिस्कस करते हैं। फॉर एन एग्जांपल कि मान लीजिए एक ट्रायंगल के वर्टिसेस पे, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसकी साइड लेंथ ए है और यहाँ पे तीन पॉइंट चार्जेस इसके वर्टिसेस पे लाई कर रहे हैं। अब ये लाइक चार्जेस हैं और मैग्नीट्यूड भी सेम है, एक दूसरे को रिपल करेंगे तो इनके बीच का सेपरेशन बढ़ करके टू ए हो जाएगा। जब एक दूसरे से रिपल करते हुए जाएंगे तो तीनों पे फोर्स बराबर बराबर का लगेगा मैग्नीट्यूड में और ये इस पोजीशन में आ जाएंगे। तो ये बीच का सेपरेशन इन पॉइंट चार्जेस के बीच का ए से इंक्रीज होकर के टू ए हो गया। तो जब इनका सेपरेशन ए से इंक्रीज होकर टू ए हो जाएगा तो इन चार्जेस की स्पीड क्या होगी? यहाँ पे we are considering कि हर पॉइंट चार्ज का मास सेम है, each point charges having the same mass। तो from this situation to this situation आने पर यहाँ पे इनको रेस्ट से रिलीज किया गया था, तो रेस्ट से रिलीज करने के बाद जब ये इस सिचुएशन में आ जाएंगे तो इनकी स्पीड्स क्या होंगी? We have to find the speed of these point charges। तो इनकी स्पीड फाइंड करने के लिए हम यहाँ पे conservation of mechanical energy use कर लेते हैं, क्योंकि इस सिचुएशन से इस सिचुएशन तक आने में इस पूरे सिस्टम पे एक इंटरनल इलेक्ट्रोस्टैटिक जो कि कंजर्वेटिव फोर्स होता है उसी ने वर्क किया होगा, तो मैकेनिकल एनर्जी सिस्टम की कंजर्व होएगी। एंड यहाँ पे initial potential energy, initial kinetic energy zero थी क्योंकि सिस्टम को रेस्ट से रिलीज किया था। Final potential energy plus final kinetic energy, final kinetic energy में हर पॉइंट चार्ज की जो काइनेटिक एनर्जी वो इतनी होएगी, इनटू थ्री टाइम्स कर देंगे तो ये फाइनल काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी में हम दो पॉइंट चार्जेस के बीच की पोटेंशियल एनर्जी लिख रहे हैं by R into three times, क्योंकि यहाँ पे तीन पेयर बनेंगे, is equal to final potential energy three times of what, K Q square upon two A। R की जगह यहाँ पे वैल्यू ए की ले लेंगे हम, it is A plus three by two M V square. तो यहाँ से स्पीड आ जाएगी इंडिविजुअल पॉइंट चार्ज की, we can find this speed. इसके बाद इलेक्ट्रोस्टेट में एक कंडक्टर का सवाल ले लेते हैं और अर्थिंग का भी उसमें अपन कॉम्बिनेशन शामिल कर लेंगे। मान लीजिए ये आपके पास एक कैपिटल आर रेडियस की एक स्फेरिकल शेल है, इसके ही कॉन्सेंट्रिक एक इनर स्फेरिकल शेल जिसका रेडियस स्मॉल are है यहाँ पे इसके अंदर है। अब आउटर शेल को हमने चार्ज क्यों दे दिया? इनर शेल पे कोई चार्ज नहीं था, आउटर कंडक्टिंग स्फेरिकल शेल पे जो चार्ज कैपिटल आर है, इनर स्फेरिकल शेल पे कोई चार्ज नहीं है। लेकिन जब इनर स्फेरिकल शेल को मैं अर्थ कर देता हूँ, यानी अर्थ से कनेक्ट कर देता हूँ, तो अब इस पर कितना चार्ज आएगा ये हम फाइंड कर सकते हैं कि what will be the charge on this.
तो ये चार्ज जो इस पर होएगा कि नहीं होएगा वो फाइंड हो जाएगा, नहीं होगा तो वैल्यू जीरो आ जाएगी। तो उसके लिए हम यहाँ पे जैसे ही अर्थ से कनेक्ट किया तो इसका पोटेंशियल जीरो हो गया और इसका पोटेंशियल इनर स्फेरिकल शेल का अर्थ के पोटेंशियल के बराबर हो गया। तो इस लिहाज से अगर इस पर कोई स्मॉल क्यू चार्ज होगा तो उसके कारण इसकी सतह पे पोटेंशियल ये होएगा, आउटर चार्ज के कारण इसकी सतह पे पोटेंशियल अगर इतना है तो जो इस पे पोटेंशियल होएगा इस चार्ज के कारण उतना ही पोटेंशियल अंदर हर पॉइंट पे होगा। तो इस वाले स्फीयर के ऊपर दो चार्जेस के कारण पोटेंशियल का वैल्यू ये होएगा जो कि जीरो के बराबर होगा। यहाँ से स्मॉल क्यू की वैल्यू फाइंड हो जाएगी। तो अर्थ करने के बाद इस पर इतना चार्ज आएगा और ये नेगेटिव में ही आएगा देखने पर, तो यानी कि अर्थ से कुछ इलेक्ट्रॉन चल करके इसके ऊपर आएंगे, अर्थ से कुछ इलेक्ट्रॉन इस पे पास आ जाएंगे जो ये नेगेटिवली चार्ज हो जाएगा inner spherical shell, conducting inner spherical shell. Next आता है, यहाँ पर हम एक करंट इलेक्ट्रिसिटी का सवाल डिस्कस करते हैं। देखिए फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक गैल्वेनोमीटर है। इस गैल्वेनोमीटर का कॉइल रेजिस्टेंस टेन ओम है और इसमें मैक्सिमम करंट डिफ्लेक्शन जो आ सकता है वो है वन मिली एम्पियर। अब इस गैल्वेनोमीटर को वो अमीटर में तब्दील करना है तो जाहिर है पैरेलल में हमें शंट रेजिस्टेंस लगाना ही पड़ेगा, लेकिन पैरेलल में शंट रेजिस्टेंस ये कितनी वैल्यू का लगाएं ताकि ये गैल्वेनोमीटर वन एम्पियर का करंट पढ़ने के लायक का डिवाइस बन जाए। तो जैसा कि हम जानते हैं कि यहाँ पे वन एम्पियर के अमीटर में अगर ये तब्दील हो जाए तो इस गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में कितना स्मॉल शंट रेजिस्टेंस लगाया जाता है। तो इसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि यहाँ से अगर करंट I आता है तो यहाँ पे करंट I जी हो पास होकर के जाता है, तो remaining current I minus I G इसमें चला जाता है। और ये दोनों गैल्वेनोमीटर और पैरेलल में स्मॉल शंट रेजिस्टेंस एक दूसरे के पैरेलल में रहेंगे तो पोटेंशियल डिफरेंस इनके अक्रॉस सेम रहेगा। तो I G into R G should be equal to R into what, I minus I G. हमें स्मॉल are की वैल्यू बतानी है, तो यहाँ पे हम रिलेशन इनके बीच में लिखते हैं I G into R G plus small r is equal to small r into I, और यहाँ पे आई और आई जी के बीच में रिलेशन आएगा I is equal to I G into one plus R G by R.
अब यहाँ पे आई जी की वैल्यू, क्योंकि यहाँ पे जब वन एम्पियर का ये डिवाइस बनना है तो इसमें ये वन एम्पियर का जब करंट आएगा तो इसमें वन एम्पियर का जब करंट पास होकर के यहाँ से जा रहा होगा तो इसमें maximum current one milli ampere का होएगा। तो when the value of I is one ampere then it should be one milli ampere maximum deflection current. One plus R G की वैल्यू टेन ओम है तो स्मॉल are की वैल्यू यहाँ से निकल के आ जाएगी ओम के अंदर, ये ओम के अंदर इसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी। तो इस तरह से आप अमीटर गैल्वेनोमीटर से अमीटर किसी भी रेंज का कैसे बनाया जाएगा उसकी वैल्यू यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। किसी भी रेंज का जो अमीटर बनाया जाएगा उसके लिए कितना स्मॉल शंट रेजिस्टेंस जोड़ना पड़ेगा उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। ऐसे ही आप गैल्वेनोमीटर को यूज़ करके वोल्ट मीटर में भी तब्दील कर सकते हैं। उसके लिए आपको एक रेजिस्टेंस इस गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में नहीं सीरीज में लगाना पड़ेगा और एक इस बड़ा रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा, हाई रेजिस्टेंस। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और करंट इलेक्ट्रिसिटी का एक सवाल डिस्कस करते हैं। देखिएगा, फॉर एग्जांपल जैसे कि हमारे पास ये दो सेल हैं, ये एक टेन वोल्ट का सेल है और इस टेन वोल्ट का जो सेल है, this is ten volt cell, इसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो वन ओम है, it is its internal resistance. अब इसके पैरेलल में एक और सेल लगा हुआ है, ये दो वोल्ट का सेल लगा हुआ है और इसका भी आपके पास इंटरनल रेजिस्टेंस दे रखा है, this internal resistance is two ohm. और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस और लगा रखा है, ये रेजिस्टेंस है पाँच ओम का। तो इस तरह के अरेंजमेंट में आपको बताना है कि इस पाँच ओम के रेजिस्टेंस पे कितना करंट फ्लो हो रहा होगा। तो ये दो सेल पैरेलल में है इस पाँच ओम के, और इस पाँच ओम के रेजिस्टेंस में कितना करंट जा रहा है, तो इसके लिए हम इस अरेंजमेंट को एक सेल और एक रेजिस्टेंस में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो वो जो एक सेल होएगा उसका इक्विवेलेंट ई एम एफ कितना होएगा वो यहाँ से फाइंड कर लेते हैं। वो हो जाएगा E one by R plus E two, E two just opposite polarity में है तो minus two by two divided by one by one plus one by two.
ये यहाँ से आ जाएगा nine divided by one point five is equal to what, two times into three is equal to six. ये सिक्स ओम का, सिक्स वोल्ट का आ जाएगा। और यहाँ पे जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा इस पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ सेल का, वो आ जाएगा one by one plus one by two, that is three by two. R equivalent will become two by three. तो यानी कि आपके पास ये सेल का potential difference equivalent voltage plus में आ रहा है, तो इक्विवेलेंट सेल बनेगा तो ऐसी ही पोलरिटी में, और ये आपके पास छः वोल्ट का बनेगा और साथ में एक रेजिस्टेंस टू बाय थ्री ओम का होएगा, पाँच ओम का, और इसमें करंट कितना बहेगा वो यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। तो ये करंट की वैल्यू यहाँ से निकल के आ जाएगी six divided by five plus two by three, तो ये आ जाएगा six divided by सत्रह divided by three, then I will become eighteen by seventy ampere. Eighteen by seventy ampere का करंट यहाँ से जाएगा। This current will be equal to eighteen by seventy ampere, five ohm resistor से जो पास होएगा। तो करंट इलेक्ट्रिसिटी में इस तरह के भी सवाल आएंगे। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए एक कैपेसिटर पे आधारित सवाल हम लेते हैं। देखिए ये हमारे पास एक कैपेसिटर है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। इसके दोनों प्लेटों के बीच का सेपरेशन डी है और प्लेटों का एरिया ए है, बीच में एयर है, और यहाँ पे इसका कैपेसिटेंस जो सी होएगा डेफिनेटली वो एप्सिलॉन not जो एयर का परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस रहता है, epsilon naught A by D ये हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इस फ्री स्पेस में या जहाँ एयर है वहाँ पे बीच में डाइलेक्ट्रिक को फिल करते हैं। और डाइलेक्ट्रिक को इस तरह से फिल करते हैं कि आधा पोर्शन डी बाई टू और रिमेनिंग ये आधा पोर्शन डी बाई टू। ये जो रीजन है आधा पोर्शन, इसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है, ये जो आधा रीजन है इसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट टू के है। तो अब ये जो नया कैपेसिटर होएगा डाइलेक्ट्रिक फिल करने के बाद में, इसका कैपेसिटेंस क्या होएगा और पहले कैपेसिटेंस कितना था, उनका रेशियो फाइंड करना है। अब इसका नया कैपेसिटेंस हमने मान लिया सी डैश है, तो we have to find the ratio of C dash by C, ये बताना है, तो बता सकते हैं। अब ये जो नया कैपेसिटर है इसमें ये दो डाइलेक्ट्रिक जब डाले हैं तो एक तरह से इस कैपेसिटर को ये मान लीजिए कि ये दो कैपेसिटर्स में डिवाइड हो गया और दोनों एक दूसरे के सीरीज में होंगे। तो पहला कैपेसिटेंस जो आएगा वो आ जाएगा epsilon naught into K times A by D, then it will become two K epsilon naught A by D. C two epsilon naught into two K A by D by two, four K epsilon naught A by D. अब ये दोनों कैपेसिटर एक दूसरे के सीरीज में हैं, तो equivalent capacitance C one into C two divided by C one plus C two ये निकल के आएगा। तो ये जो नया कैपेसिटेंस होएगा उसमें सी वन और सी टू की ये दोनों वैल्यूज यहाँ पे अपन पुट कर देते हैं, तो it will become eight times of K epsilon naught A by D का square divided by six times of K epsilon naught A by D, ये आ जाएगा। और ज़्यादा सिंप्लीफाई करेंगे तो ये जो सी डैश है नया कैपेसिटेंस, इसकी वैल्यू आ जाएगी four by three K times of epsilon A by D. अब यहाँ पे आप देखिए ये जो आपके पास वैल्यू आ रही है ये four by three K times into C के बराबर हो गई, और सी डैश बाय सी की वैल्यू यहाँ से निकल के आ जाएगी four by three into K, ये निकल के आ जाएगी, ये निकल के आ जाएगी। तो एक कैपेसिटर का नया कैपेसिटेंस आ गया सी डैश और उसका पुराने कैपेसिटेंस के साथ ये रेशियो आ गया। आगे बढ़ते हैं और हम बात अब करेंगे मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट पे आधारित सवालों की।
ई एम आई के ऊपर आधारित सवालों की भी हम यहाँ पे अभी प्रैक्टिस करेंगे। देखिए ये करंट कैरिंग वायर है, इसमें कुछ करंट I one flow हो रहा है। अब इसके चारों तरफ हमने एक सर्कुलर रिंग जो कि कॉसेंट्रिक है, ये जो वायर है वो इस रिंग की एक्सिस से ही पास हो रहा है। इस रिंग में जो करंट बह रहा है वो आई टू बह रहा है। वायर में करंट जो इन्फानाइट लंबाई का वायर है उसमें करंट I one बह रहा है। तो इस वायर के कारण इस रिंग पे कितना फोर्स लगेगा वो बताना है। तो जरा देखिए कि ये जो करंट कैरिंग वायर है इसके चा, कारण चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस रहेंगी वो सर्कुलर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस रहेंगी। तो at each and every point ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस रहेंगी वो यहाँ से जब ऐसे पास होंगी तो करंट कैरिंग एलिमेंट के अलोंग पास होंगी। तो करंट कैरिंग एलिमेंट जो भी डी एल रहेगा और उस जगह पे जो मैग्नेटिक फील्ड रहेगा उनके बीच में जो फोर्स लगता है, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर करंट कैरिंग वायर के ऊपर जो फोर्स लगता है तो वो होता है I into D L cross B. तो यहाँ पे ये जो फोर्स होएगा, यहाँ पे डी एल वेक्टर और बी वेक्टर दोनों एक ही लाइन के अलोंग हो जाएंगे, तो हर एलिमेंट पे नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। तो इस करंट कैरिंग रिंग के ऊपर कोई फोर्स लगेगा ही नहीं और ना ही रिंग इस वायर के ऊपर कोई फोर्स लगाएगी। There will be the no interaction force between them. अगर पूछ लिया जाए कि कितना इंटरेक्शन फोर्स लगेगा तो there will be no interaction force. थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो एक सवाल हम ई एम आई का ले लेते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का, और उसमें देखिएगा ये आपके पास एक कंडक्टिंग रिंग है, it is a conducting metal ring. ये कंडक्टिंग मेटल रिंग है और एक बार मैग्नेट को इस कंडक्टिंग मेटल रिंग के ऊपर से रिलीज किया गया है इसकी ज्योमेट्रिकल एक्सिस के अलोंग। ये बार मैग्नेट का नॉर्थ पोल है और ये बार मैग्नेट का साउथ पोल है। अब ये बार मैग्नेट ऐसे मूव करती हुई आ रही है और इस रिंग को क्रॉस करती हुई अपोजिट डायरेक्शन में नीचे जा रही है। जब ये नीचे क्रॉस करके चली जाएगी इस जगह पर तो बार मैग्नेट का यहाँ पे आएगा साउथ पोल और यहाँ पे पहुँच जाएगा नॉर्थ पोल और ये ऐसे नीचे जाएगी। तो जब ये नीचे आ रही होगी भाई तो यहाँ पे नॉर्थ पोल से पास होने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की वैल्यू लगातार इंक्रीज होती जा रही होगी। तो इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स अगर बढ़ेगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ने का अपोज करने के लिए इसमें एक इंड्यूस्ड करंट ऐसे फ्लो होएगा ताकि इसका जो ऊपर का फेस है वो एक नॉर्थ पोल की तरह से बिहेव करे।
तो ये नॉर्थ पोल अगर बन जाएगा और ये साउथ पोल बन जाएगा, तो ये नॉर्थ पोल इस नॉर्थ पोल को रिपल करेगा, तो इसके ऊपर एक मैग्नेटिक फोर्स रिपल्शन का जब ऊपर लगेगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे, मैग्नेटिक रिपल्शन फोर्स ऊपर, मैग्नेटिक रिपल्शन फोर्स ऊपर, तो नेट फोर्स जो नीचे आएगा वो एम जी से कम आएगा। तो उसके कारण यहाँ पे जो एक्सेलेरेशन आएगा it will be less than the acceleration due to gravity g, g से कम एक्सेलेरेशन हो जाएगा यहाँ, तो जी से कम एक्सेलेरेशन से नीचे आएगा। और जैसे ही इसको क्रॉस कर जाएगा तो अब होगा क्या कि यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस टर्मिनेट हो रही थी इसके ऊपर, यहाँ पे जो टर्मिनेट हो रही थी इसके ऊपर magnetic field lines south pole पे टर्मिनेट होती हैं। जैसे जैसे नीचे जाता जाएगा ये बार मैग्नेट, तो इस पर टर्मिनेट होने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की वैल्यू कम होती जाएगी यहाँ से जो पास होके आ रही हैं उनसे। तो यहाँ से पास होने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कम होती जाएंगी, तो इनके कम होने का भी अपोजिशन करेगा। तो वापस से यहाँ पे अब पोलरिटी जस्ट चेंज हो जाएगी और उसके लिए इसमें करंट ऐसे बहना पड़ेगा कि नीचे वाला जो पोल है वो नॉर्थ पोल बन जाए। तो नीचे वाला पोल अगर नॉर्थ पोल बन जाएगा यहाँ पे और ऊपर वाला साउथ पोल बन जाएगा, तो ये नॉर्थ पोल इस साउथ पोल को अट्रैक्ट करेगा। तो उसके कारण जो एम जी फोर्स है वो तो नीचे और अट्रैक्शन फोर्स ऊपर, तो नीचे नेट फोर्स एम जी से कम हो जाएगा, तो इसका नीचे आने का एक्सेलेरेशन अभी भी जी से कम हो जाएगा। तो ये जब बार मैग्नेट पास होएगी इस कंडक्टिंग कॉइल से इस तरह से, तो हमेशा इसका एक्सेलेरेशन जी से लेस ही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हम एक अल्टरनेटिंग करंट पे आधारित, ए सी पे आधारित एक सवाल डिस्कस करते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास ये एक इंडक्टर है और इसका reactance, inductive reactance four ohm है, और ये रेजिस्टेंस भी है हमारे पास, इसका रेजिस्टेंस थ्री ओम है। अब यहाँ पे हम एक वोल्टेज सोर्स लगा देते हैं, ये दो सौ बीस वोल्ट का वोल्टेज सोर्स लगा देते हैं, इसकी आर एम एस वैल्यू ये है। तो ये सीरीज कॉम्बिनेशन है इंडक्टर और रजिस्टर का, तो इसमें जब करंट बहेगा तो ये करंट की जो आर एम एस वैल्यू रहेगी ये वोल्टेज की आर एम एस वैल्यू के साथ कितना फेज डिफरेंस लेगी या कितना फेज डिफरेंस इनके बीच होगा वो हमको फाइंड करना है। तो हम फाइंड कर सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि ये सीरीज कॉम्बिनेशन है, तो अगर करंट यहाँ पे रहेगा तो इंडक्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस की आर एम एस वैल्यू हमेशा फेज में ज़्यादा रहती है। तो या तो इंडक्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस बोल दो या इंडक्टर का रिएक्टेंस बोल दो। रेजिस्टेंस यहाँ पे रहेगा या रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस इस लाइन के अलग रहेगा, तो नेट पोटेंशियल डिफरेंस इधर आएगा या नेट इंपिडेंस इधर आएगा, और ये जो इधर आएगा इसका एंगल का वैल्यू जो रहेगा वो tan inverse फोर बाई थ्री के लिहाज से फाई की जो वैल्यू होएगी वो फिफ्टी थ्री डिग्री हो जाएगी। तो वोल्टेज की R M S value current की आर एम एस वैल्यू के साथ यहाँ पर तिरेपन डिग्री के एंगल पे लीड करेगी। तिरेपन डिग्री के एंगल का फेज डिफरेंस होएगा करंट और करंट आर एम एस की वैल्यू में और वोल्टेज आर एम एस की वैल्यू। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब हम थोड़ा सा मॉडर्न physics पे बात करते हैं। मॉडर्न physics के अंदर जैसे एटॉमिक स्ट्रक्चर पे आधारित एक सवाल डिस्कस करते हैं हम लोग। मान लीजिए हाइड्रोजन एटम है और हाइड्रोजन एटम के अंदर ये n is equal to one है, ये n is equal to two है, ये n is equal to three है। तो अगर electron n is equal to three से n is equal to one में जंप करेगा तो यहाँ पे एनर्जी एक फोटोन की फॉर्म में इमीट हो जाएगी। तो जो फोटोन इमीट होकर के जाएगा उसकी वेवलेंथ लैम्डा कितनी होगी वो हमें फाइंड करनी है। तो इस वेवलेंथ को हम इस फार्मूले से निकाल सकते हैं, one upon lambda is equal to Rydberg constant Z square into one upon one का square minus one upon three का स्क्वायर। Z की वैल्यू हाइड्रोजन एटम है तो Z की वैल्यू वन हो जाएगी। यहाँ पे हम हाइड्रोजन के लिए बात कर रहे हैं। R की वैल्यू हम जानते ही हैं one point one into ten to की पावर सेवन मीटर इनवर्स। तो यहाँ से आपके पास वेवलेंथ आ जाएगी और इतनी वेवलेंथ का फोटोन भी चाहिए होगा जब इलेक्ट्रॉन वन से थ्री में जंप करके जा रहा होगा। लोअर ऑर्बिट से अपर ऑर्बिट में जाने के लिए एनर्जी एब्जॉर्ब करता है इलेक्ट्रॉन और अपर से लोअर ऑर्बिट में जंप करने में एनर्जी रिलीज करता है फोटॉन्स की फॉर्म में। आगे बढ़ते हैं। न्यूक्लियर physics के अंदर कभी कभी सवाल आ जाते हैं, इसमें न्यूक्लियस की रेडियस भी पूछ ली गई है। तो न्यूक्लियस की रेडियस आप अगर आपके पास एटॉमिक मास नंबर हो ए, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का क्वांटिटी का सम होता है, तो मास नंबर की वैल्यू यहाँ पे रख दीजिए और उसका पावर वन थर्ड ले लीजिएगा। तो हमारे पास are note की value one point one ten to की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर की होती है, ये वैल्यू रख दीजिएगा। वन पॉइंट वन फर्मी भी बोलते हैं, ये रख दीजिएगा, मास नंबर रख दीजिएगा, तो आपके पास रेडियस ऑफ the nucleus निकल के आ जाएगी। कभी कभी न्यूक्लियर physics के अंदर रेडियो एक्टिविटी वगैरह के अंदर सवाल आ जाते हैं, जैसे कि अल्फ़ा डीके का आता है, तो अल्फ़ा डीके हम जानते हैं कि एक पेरेंट न्यूक्लियस डॉटर न्यूक्लियस में कन्वर्ट होता है और यहाँ पे एक हीलियम न्यूक्लियर एटम के न्यूक्लियस के बराबर का न्यूक्लियस जो है रिलीज़ होएगा, ये डॉटर न्यूक्लियाई हो गए दोनों, और इसमें एनर्जी रिलीज़ होएगी जिसे हम क्यू वैल्यू से बताते हैं। कभी कभी ये एक्साइटेड होता है तो एक फोटोन का डिके करता है, ये गामा डिके, तो गामा फोटोन का डिके करके ये स्टेबल न्यूक्लियस में कन्वर्ट हो जाता है। तो रिएक्शन उस टाइम ऐसे भी बता दी जाती है। यहाँ पे जो क्यू वैल्यू आएगी उसमें से गामा माइनस कर देंगे, गामा फोटोन की energy, energy of gamma photon minus कर देंगे। ऐसे ही बीटा डिके भी होता है। बीटा डिके में पेरेंट न्यूक्लियस से एक इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर का नेगेटिव चार्ज इमिट होता है, जिसे बीटा माइनस डीके कहते हैं। और ये आपके पास डॉटर न्यूक्लियस में ये मास नंबर तो वही रहता है, एक प्रोटॉन बढ़ जाता है। एक्चुअली बीटा माइनस डीके में न्यूक्लियस के अंदर एक न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो जाता है, तो प्रोटॉन की क्वांटिटी बढ़ जाती है, टोटल मास नंबर वही रहता है, और एक फोटोन भी निकलता है जिसे एंटी न्यूट्रॉन कहते हैं, और कुछ एनर्जी भी रिलीज़ होती है। अंदर एक न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट होता है और एनर्जी रिलीज एक फोटोन की फॉर्म में होती है, और क्यू वैल्यू के बराबर की एनर्जी भी रिलीज़ होती है। यहाँ इसका मास हम नेग्लिजिबल ही मानते हैं। इलेक्ट्रॉन का मास प्रोटॉन के मास का दस हज़ारवां टाइम्स होता है, बहुत कम होता है, तो उसको हम कंसिडर नहीं करते हैं, इसका मास नेग्लिजिबल कंसिडर करेंगे। तो ये बीटा माइनस डीके है और ये अल्फा डीके है। आगे बात करते हैं और हम बात अब करते हैं एरर एंड मेजरमेंट पे आधारित सवालों की। तो कभी कभी जैसे कि एरर्स पे सवाल आ जाते हैं कि जैसे time period of simple pendulum ये वाला है, तो अगर L यानी कि length of the simple pendulum को और टाइम पीरियड को पढ़ने में इतने परसेंट अगर एरर आती है तो maximum permissible error acceleration due to gravity को रीड करने में कितनी होएगी। तो यहाँ से हम देखते हैं कि जो g की वैल्यू अगर निकालें यहाँ से हम, वो ये वाली आ जाएगी। फोर पाई स्क्वायर तो कांस्टेंट है और इसको हम फ्रैक्शन के अंदर इस प्रकार से लिख सकते हैं।
अब यहाँ पे कह दिया जाए कि लेंथ को रीड करने में दो परसेंट की एरर आ रही है, टाइम पीरियड को रीड करने में एक परसेंट की एरर आ रही है, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को रीड करने में कितने परसेंट की एरर होएगी वो यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। We can find it using this concept. दोनों तरफ हंड्रेड का मल्टीप्लाई करके ये चीज़ मालूम कर लेंगे, परसेंटेज एरर, ये मैक्सिमम परसेंटेज एरर होएगी जी को फाइंड करने में। So wish you very good luck for your mains examination. Thank you very much to all of you.